गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं सुप्रिया स्वागत करती हूँ आपका Dcodeexam में। फ्रेंड, आज daily current affairs की क्लास में हम डिस्कस करेंगे 9 फरवरी से रिलेटेड जितने भी न्यूज़ हैं, जितने भी इवेंट्स हैं जो हमारे EXAM के लिए इंपॉर्टेंट है, हम उन्हें एक एक करके यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले हम कल के पूछे गए प्रश्नों के उत्तर को देख लेते हैं। कल मैंने आपसे पूछा था कि नेत्रदान में आंखों के निम्नलिखित भागों में से किसका उपयोग किया जाता है? आंख की पुतली का, लेंस का, कॉर्निया का या फिर रेटिना का। तो देखिए आप लोगों ने बहुत अच्छा आंसर किया था। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? सी है, कॉर्निया का इस्तेमाल किया जाता है। जब भी कोई आई डोनेट करता है तो उसमें बेसिकली जो है कॉर्निया का इस्तेमाल किया जाता है आई डोनेशन में, ठीक है। तो करेक्ट आंसर इज कॉर्निया। अब हम आते हैं अपने आज के सेशन में और सबसे पहला प्रश्न देखते हैं कि हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा निट यानी कि national eligibility cum entrance test के खिलाफ बिल पास किया गया है? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल। तो दोस्तों करेक्ट आंसर इज क्या हो गया इसका? तमिलनाडु सरकार के द्वारा एक बिल लाया गया है जिसका उद्देश्य क्या है? नेट के EXAM को क्या करना, समाप्त कर देना। नेट दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जब भी किसी को मेडिकल कॉलेज में प्रवेश लेना होता है तो उसे जो है एक राष्ट्रीय स्तर का EXAM देना पड़ता है। देखिए नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, ये राष्ट्रीय स्तर का EXAM होता है जिसको कहते हैं नेट। और इस नेट के EXAM को क्वालिफाई करने के बाद ही कोई जो बच्चा है, जो छात्र या छात्रा है, जो मेडिकल कॉलेज में प्रवेश करना चाहता है, उसको एडमिशन मिलता है मेडिकल कॉलेज में। लेकिन चूँकि तमिलनाडु के सरकार के द्वारा जैसा कि लास्ट ईयर एक घटना घटित हुई, इस EXAM के कुछ घंटों पहले एक छात्रा ने सुसाइड कर लिया। ऊपर से वहाँ के बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं उस राज्य में बहुत समय से मांग चल रही थी नेट EXAM के जो आ, को समाप्त करने की मांग चल रही थी। और जब वो घटना घटी उस छात्रा के सुसाइड करने के बाद सरकार ने जो है इस बिल को लाया। और देखिए आइए बात करते हैं इस बिल के बारे में क्या है। तो तमिलनाडु में नेट परीक्षा के विरोध में तमिलनाडु एंटी नेट बिल सितंबर 2021 में राज्य विधान सभा द्वारा पारित किया गया था। इस विधेयक में इस विधेयक में ये जो विधेयक के कानून बनने के बाद जो है नेट परीक्षा आयोजित नहीं की जाएगी और सामाजिक न्याय सुनिश्चित करने के लिए मेडिकल कॉलेज में कक्षा बारह में प्राप्तांक के आधार पर प्रवेश दिया जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पे तमिलनाडु के सरकार के द्वारा एक कमेटी गठित की गई और उस कमेटी के सुझाव के आधार पर ये बिल लाया गया। इसमें बेसिकली बात ये की गई जो राष्ट्रीय स्तर का जो नेट EXAM होता है उसको क्या करके समाप्त कर दिया जाए और जो मेडिकल कॉलेज में प्रवेश की जो शर्तें हैं वो क्लास ट्वेल्थ में जो बच्चा जो है जो मार्क्स पाएगा उस मार्क्स के आधार पे जो है इन मेडिकल कॉलेज में प्रवेश को जो है इन मेडिकल कॉलेज में प्रवेश उसके आधार पे किया जाएगा क्लास ट्वेल्थ की परीक्षा में जो मार्क्स मिले उसमें। तो इस प्रावधान के आधार पे जो मेडिकल जो तमिलनाडु के जो मेडिकल कॉलेज हैं उन मेडिकल कॉलेज में ग्रेजुएशन लेवल के जो पाठ्यक्रम होंगे उसमें मेडिकल कॉलेज में जो डेंटल हो गया, मेडिकल हो गया, डेंटल हो गया, आयुर्वेद हो गया, होम्योपैथिक हो गया, उसमें अगर आपको एडमिशन लेना होगा किसी स्टूडेंट को वहाँ के तो उसको क्लास ट्वेल्थ के जो है जो मार्क्स पाया रहेगा उसके आधार पर जो है उसको एडमिशन मिलेगा। क्या कारण है? उसको सामाजिक न्याय सुनिश्चित करना। देखिए, सामाजिक न्याय सुनिश्चित करने का कारण ये है, मतलब बात ये की गई है कि वहाँ पे जो वंचित वर्ग है वो जो है इस EXAM में देखा गया कि इस कमेटी ने बताया कि वो वंचित वर्ग जो है इस EXAM को क्वालिफाई करने में उतने समर्थ नहीं थे, ऊपर से ग्रामीण तबके के लोग उनके पास इतने रिसोर्सेज नहीं थे, क्योंकि EXAM देखा जाए काफ़ी टफ भी होता था, बहुत महंगी महंगी कोचिंगों को लोग ज्वाइन करते थे, तो उसमें से बहुत सारे बच्चे वंचित रह जाते थे। तो तमिलनाडु की सरकार ने इस आधार पर कि सामाजिक न्याय सुनिश्चित हो और मेडिकल कॉलेज में जो हर तबके के लोगों का प्रवेश हो सके, उस कारण से इस बिल को लेके आया गया। इसमें देखा जाए केंद्र सरकार ने, अगर हम बात करें national eligibility cum entrance test, तो केंद्र सरकार ने देश के सभी छात्रों के लिए राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा अनिवार्य कर दिया था। यानी कि अगर आपको मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना है तो आपको इस नीट EXAM को क्वालिफाई करना होगा, जो कि केंद्रीय स्तर का EXAM होता है, राष्ट्रीय स्तर का होता है, और इसी आवश्यकता के विरोध में जो है ये बिल पारित किया गया है। तो इस तरह से देखें दोस्तों तो यहाँ पे जो है इस बिल के साथ ही जो है राज्य सरकार की क्या मंशा है कि जो छात्र हैं उनको सेंट्रल EXAM पर निर्भर रहने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि जैसा कि आप देख रहे हैं ये सेंट्रल EXAM है, उन्हें इससे छूट मिले। छात्रों के लिए मेडिकल कॉलेज में दाखिला के लिए एकमात्र जो जरिया क्या है, नीट है, अब वो नीट नर है, ठीक है। और इसका मकसद क्या है, जैसा कि हमने बताया सामाजिक न्याय है, और जो पिछड़े और जो आर्थिक रूप से कमजोर समुदाय हैं उनको, उनके साथ जो है भेदभाव को समाप्त करना यही है, ठीक है। तो राज्य सरकार का कहना यह है कि राष्ट्रीय स्तर पर सिर्फ एक दिन होने वाली परीक्षा के कारण जो बच्चों पर भारी तनाव होता है उसको समाप्त कर देना। अब चूंकि बिल जो है देखा जाए तो ये बिल देखा जाए तो पास हो गया है, राज्य में तो पास हो गया है। अब इसे कानून बनाने के लिए जो है बिल को किसके पास दोस्तों भेजा जाएगा, तो गवर्नर के पास भेजा जाएगा, ठीक है। अगर केंद्र में होता है तो राष्ट्रपति के पास, अब जो कि राज्य में है तो राज्य में ही पास हो गया है, तो अब ये किसके पास है, गवर्नर के पास है। गवर्नर के पास दोस्तों जब बिल कोई जाती है तो उसके पास चार ऑप्शन रहता है, और वो चार ऑप्शन क्या है, या तो इस बिल को वो मंजूरी दे देगा जिससे कि ये बिल क्या होगा, एक्ट बन जाएगा, या फिर वो इसे राष्ट्रपति के पास जो है विचार करने के लिए भेज देगा, या फिर इसे उस बिल को रोक देगा, कौन, गवर्नर कर देगा, रोक देगा, या चौथा जो है इसे दोबारा जो है वो विधायिका के पास भेजेगा, जो है पुनर्विचार करने के लिए इस बिल को भेजेगा। जो मैंने आपको विकल्प बताया कि गवर्नर के पास ये ऑप्शन है चार, आप मुझे बताएंगे कि किस अनुच्छेद में ये बात कही गई है कि राज्य को जो है राष्ट्र राज्यपाल को ये चार विकल्प होंगे, ये किस अनु किस अनुच्छेद में इस बात की जिक्र किया गया, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। बाकी हम देख लेते हैं तमिलनाडु के बारे में। ये है आपके पास भारत का मैप सामने खुला है, जिसमें हम दक्षिण में देखें तो हमें तमिलनाडु दिख रहा है। तमिलनाडु जिसकी राजधानी दोस्तों क्या है, चेन्नई है। और ये देखें तो अपनी जो है तटीय सीमा जो है बे ऑफ बंगाल से टच करती है, और इसकी तो है तीन राज्यों से अपनी सीमा को साझा करता है। उत्तर में देखेंगे दोस्तों तो आंध्र प्रदेश, उत्तर पश्चिम में देखेंगे तो कर्नाटक, और इसके पश्चिम में देखेंगे तो केरल है। यहाँ पे देखें अगर हम तमिलनाडु के मुख्यमंत्री की बात करें दोस्तों तो इनके तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का नाम क्या है, एम के स्टालिन जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, और यहाँ के गवर्नर कौन है, रविंद्र नारायण रवि जो है वो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं।
एक सदनीय विधानमंडल जो है यहाँ पे, और यहाँ पे राज्यसभा की सीटों की बात करें दोस्तों तो 18 है, लोकसभा की सीटों की बात करें दोस्तों तो 39 है, ठीक है। तो ये हमारा तमिलनाडु से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे। अब हम आते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न पे, और हमारा अगला प्रश्न है कि हाल ही में देश के तीसरे बॉर्डर हाट का उद्घाटन कहाँ किया गया? त्रिपुरा, असम, मिजोरम या फिर मणिपुर? करेक्ट आंसर इज ए है, त्रिपुरा में किया गया है तीसरे बॉर्डर हाट का उद्घाटन। तो यहाँ पे जो त्रिपुरा के मुख्यमंत्री हैं जिनका नाम है बिप्लव कुमार देव ने बांग्लादेश के तीसरे बॉर्डर हाट का जो है उद्घाटन किया है। इस बॉर्डर हाट का निर्माण जो है कहाँ पे कहा, तो यहाँ पे देखा जाए कमलापुर और बांग्लादेश के कुरमा घाट को जोड़ने वाली सीमा के एक शून्य बिंदु पर किया जाएगा, ठीक है। बॉर्डर हाट जो दोस्तों अगर हम पूछें बॉर्डर हाट क्या होता है ये भी आपको जानना चाहिए। तो ये देखा जाए तो एक तरीके का ये खुला बाजार है और भारत और बांग्लादेश सीमा पर सप्ताह में एक बार दोनों देशों के अधिकतम 50 विक्रेता शामिल होते हैं। यानी कि एक तरीके का क्या है, ये खुले बाजार के तौर पर जो भारत और बांग्लादेश की सीमा पर एक सप्ताह में ये एक बार लगने वाला बाजार है, जिसमें दोनों देशों के लगभग मतलब अधिकतम जो है 50 विक्रेता जो है इस बाजार में भाग ले सकते हैं, ठीक है। त्रिपुरा की दोस्तों बात करें, त्रिपुरा जो कि हमारे नॉर्थ ईस्ट का एक स्टेट है और सेवन सिस्टर्स में से एक है। सेवन सिस्टर्स में कौन कौन शामिल है, कमेंट बॉक्स में आंसर करिए, ठीक है। सेवन सिस्टर्स में कौन कौन से जो है स्टेट शामिल हैं, जिसमें से एक हमारा त्रिपुरा है। त्रिपुरा की दोस्तों बात करें तो इसकी जो है सीमा एक अंतर्राष्ट्रीय एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा है और दूसरा देखा जाए तो एक दो राज्यों से इसकी सीमा लगती है। पहला कौन सा राज्य है तो असम है, दूसरा कौन सा राज्य है तो मिजोरम है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करें दोस्तों तो ये बांग्लादेश से अपनी राष्ट्रीय सीमा को अंतर्राष्ट्रीय सीमा को साझा कर रहा है और वहीं पे बांग्लादेश के बॉर्डर पे ही जो है इस बॉर्डर हाट का जो है उद्घाटन किया गया है, तीसरे बॉर्डर हाट का। त्रिपुरा की दोस्तों बात करें तो इसकी राजधानी जो है भारत और बांग्लादेश यानी कि त्रिपुरा और बांग्लादेश के बॉर्डर पर स्थित है अगरतला जिसकी राजधानी है। और यहाँ के मुख्यमंत्री की दोस्त बात करें तो यहाँ के मुख्यमंत्री नाम है बिप्लव कुमार देव जो है वहाँ के मुख्यमंत्री हैं और यहाँ के गवर्नर हैं सत्यदेव नारायण देव, ठीक है। सत्यदेव नारायण देव जो है यहाँ के गवर्नर हैं। राज्यसभा की दोस्तों सीटों की बात करें तो एक है, लोकसभा की सीटों की बात करें दोस्तों तो कितनी है, दो है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आंसर करिए कि सेवन सिस्टर्स में कौन कौन शामिल है। अब हम आते हैं अपने अगले प्रश्न पे और हमारा अगला प्रश्न है कि केंद्रीय समुद्री मत्स्यिकी मत्स्यिकी अनुसंधान संस्थान ने किस राज्य के तट पर मछली की एक नई कैटेगरी वट्टा प्रजाति की खोज की है? Tamil Nadu, Karnataka, Andhra Pradesh, Kerala. Correct answer is D है, केरल में खोजा गया है। इस मई नई मछली की जो है एक नई कैटेगरी है, मछली की एक नई कैटेगरी है पट्टा, ठीक है, प्रजाति किसके द्वारा? केंद्रीय समुद्री मत्स्यिकी अनुसंधान संस्थान के द्वारा।
तो केंद्रीय समुद्री मत्स्य अनुसंधान संस्थान central marine fisheries research institute के द्वारा केरल के कोच्चि तट पर मछली की एक जो देखा जाए तो एक कैरांडिक कैरांटिक है, जिसे हम क्या बोलते हैं, पट्टा प्रजाति की खोज की गई है, ठीक है। कैरांटिक यहाँ पे भी दोस्तों माफ़ करिएगा, कैरांटिक था। और इस यह जो मछली, इसका वैज्ञानिक नाम देख लेते हैं क्या। हम्म, तो इस इस मछली का वैज्ञानिक नाम क्या है दोस्तों? स्कम्बोरोइडस थैलाजिकस जो है इसका वैज्ञानिक नेम है और इसे स्थानीय भाषा में क्या बोला जाता है? पुल्लावट्टा, ठीक है। तो यहाँ पे जो कि केरल में मिला तो केरल के स्थानीय भाषा में इस फिश को जो है पुल्लावट्टा के नाम से जाना जाता है। यह जो है भारत के समुद्री क्षेत्र में कैरांडिक की साठ से अधिक प्रजातियाँ जो है दोस्तों पाई जाती है, जिसमें से चार जो है वो किस श्रेणी में है? तो रानी जो है लक्ष्मी, ठीक है, क्वीन फिश की श्रेणी में है। नई खोजी गई जो प्रजाति है वो भारतीय जल में पाई जाने वाली पांचवी रानी मछली है। अगर हम इसमें देखें इस मछली का जो है आईयूसीएन स्टेटस क्या है, तो आईयूसीएन के रेड लिस्ट में ये कम चिंताजनक यानी कि लीस्ट कंसर्न श्रेणी में जो है ये शामिल है, बहुत चिंता की विषय बात नहीं है, ठीक है। तो कहाँ से मिला है यहाँ पे देखा जाए तो ये नई जो है कैराटिंग प्रजाति की जो खोज की गई है मछली की, वो कहाँ पे की गई? केरल के तट के, केरल के कोच्चि तट से। और केरल की दोस्तों बात करें, केरल जिसकी राजधानी दोस्तों क्या है, तिरुवनंतपुरम जो है इसकी राजधानी है। यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम क्या है, पिनराई विजयन जो है वो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ के गवर्नर कौन है, आरिफ मोहम्मद खान जो है वो यहाँ के गवर्नर हैं। राज्यसभा और लोकसभा की सीटों की बात करें तो राज्यसभा में नौ सीटें हैं और लोकसभा में दोस्तों कितनी सीटें हैं, वो है बीस सीटें हैं केरल की, ठीक है। अब हम आते हैं अपने अगले प्रश्न पर और हमारा अगला प्रश्न है कि किस राज्य में प्राथमिक और पूर्व प्राथमिक छात्रों के लिए एक ओपन एयर क्लासरूम कार्यक्रम प्रेरक शिक्षालय शुरू किया गया है? शुरू किया है किस राज्य ने? उत्तर प्रदेश ने, पश्चिम बंगाल ने, उड़ीसा ने या फिर मध्य प्रदेश ने? करेक्ट आंसर इज बी है, पश्चिम बंगाल ने प्रेरक शिक्षालय की शुरुआत किया है तो वहाँ के जो स्कूलों में प्राथमिक और पूर्व प्राथमिक छात्रों के लिए ओपन एयर क्लासरूम कार्यक्रम है ये, यानी कि खुले मैदान में जो है क्लासों का आयोजन किया जाएगा, कक्षाओं का। तो यह पश्चिम बंगाल की सरकार के द्वारा जो है प्राइमरी और प्री प्राइमरी छात्रों के लिए ओपन एयर क्लासरूम प्रोग्राम, जिसका नाम क्या है, प्रेरक शिक्षालय यानी कि पड़ोस स्कूल जो है शुरू किया गया है। प्रेरक शिक्षालय परियोजना के तहत सरकारी स्कूलों के प्राइमरी और प्री प्राइमरी छात्रों को खुले में पढ़ाया जाएगा, ठीक है। और ये देखा जाए जो राज्य सरकार है वो प्रेरक शिक्षालय के छात्रों को यहाँ पे देखा जाए तो मध्याह्न भोजन भी उपलब्ध कराएगी और पैरा शिक्षक और प्राथमिक विद्यालयों के शिक्षक इस परियोजना का हिस्सा होंगे। वे कक्षा एक से पाँच के बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा जो है वो प्रदान करेंगे। बेसिकली अगर हम इसके उद्देश्य की बात करें, प्रेरक शिक्षालय जो कि पश्चिम बंगाल के सरकार के द्वारा शुरू की गई है, उद्देश्य ये है जो स्कूल जाने वाले बच्चों के लिए जो कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जो शिक्षा बाधित हुई थी, उस बाधित शिक्षा के चलते पश्चिम बंगाल की सरकार ने जो है इस परियोजना को शुरू करने का निर्णय लिया।
कि वो क्या करेंगे, ओपन यानी कि ओपन क्लासरूम का आयोजन करेंगे, खुले में जो है, खुले मैदान में बच्चों को जो है वो शिक्षा देने का जो है ये प्रोग्राम है, ठीक है। पश्चिम बंगाल की सरकार के द्वारा शुरू किया गया। प्रोग्राम का नाम क्या है? कार्यक्रम का प्रलय शिक्षालय, ठीक है। अगर हम पश्चिम बंगाल की दोस्तों बात करें, पश्चिम बंगाल की राजधानी क्या है? कोलकाता है, ठीक है। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है। मुख्यमंत्री कौन है? ठीक है, दीदी ममता बनर्जी, ठीक है। और यहाँ की बात करें गवर्नर की, तो जगदीप धनखड़ जो है वो यहाँ के गवर्नर हैं, ठीक है। अब हम आते हैं अपने अगले प्रश्न पर और हमारा अगला प्रश्न है कि इंग्लैंड को हराकर किस टीम ने अंडर 19 वर्ल्ड कप पांचवी बार जीता, ठीक है, इतिहास रचा पांचवी बार जीतकर, और ऐसा करने वाली विश्व की पहली टीम कौन बन गई है? तो ऑस्ट्रेलिया, भारत, श्रीलंका या फिर दक्षिण अफ्रीका। देखिए वो कोई नहीं, हमारा प्यारा भारत जो है वो पांचवी बार जो है अंडर 19 वर्ल्ड कप को जीतने वाला विश्व की पहली टीम बनी है इंडिया। तो ये मैच जो अंडर 19 वर्ल्ड कप हुआ था ये कहाँ पे आयोजन हुआ था? वेस्ट इंडीज़ में इसका आयोजन किया गया था और भारत ने जो है इंग्लैंड को हरा करके रिकॉर्ड पांचवी बार जो है, पांचवी बार अंडर 19 वर्ल्ड कप को जीता है, ठीक है। अंडर 19 वर्ल्ड कप के कप्तान कौन थे दोस्तों, किसकी अगुवाई में ये मैच जीता गया है? तो यश धूल की अगुवाई में जो है ये खिताब जीता गया है। अंडर 19 वर्ल्ड कप जो हुआ था किसके खिलाफ जीता है? इंग्लैंड के खिलाफ। कहाँ पे हुआ था? वेस्ट इंडीज़ में हुआ था। और इंग्लैंड ये फाइनल, इंग्लैंड जो, जो है फाइनल में इसने 189 रन बनाए थे, भारत को जो है इतने लक्ष्य मिले थे 190 रन के। लेकिन भारत ने देखा जाए तो इंडियन टीम ने देखा जाए 47.4 ओवर में ही इसने 6 विकेट खो करके 195 रन बना लिए थे। और इसी के साथ साथ भारत जो है पांचवीं बार अंडर 19 वर्ल्ड कप का विजेता रहा था इंग्लैंड को हरा करके। देखिए पांचवी बार तो आप मुझे बताइए पहला जो वर्ल्ड कप हुआ था अंडर 19 जो भारत जीता था वो किस सन में जीता था और उसके उस समय जो है उस टीम के कप्तान कौन थे? तो पहला अंडर 19 वर्ल्ड कप भारत ने कब जीता था और उस समय कप्तान कौन थे आप मुझे बताएं, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य के ग्रामीण लोग एक ग्रामीण लोग एक गोल्डन लंगूर आवास के लिए अभ्यारण्य के टैग का विरोध कर रहे हैं? मिजोरम, सिक्किम, असम या फिर अरुणाचल प्रदेश। तो करेक्ट आंसर इज सी है। असम के लोगों के द्वारा जो है गोल्डन लंगूर के आवास के लिए जो अभ्यारण्य के टैग का विरोध किया जा रहा है। तो आइए देख लेते क्या है ये, माफ करिएगा। तो असम के ग्रामीण लोग एक गोल्डन लंगूर आवास के लिए अभ्यारण्य के टैग का विरोध कर रहे हैं। असम वन विभाग ने देखा जाए तो असम वन विभाग जो है, वन विभाग वहाँ का 19.85 वर्ग किलोमीटर के जंगल को ककोईजना बामुनी हिल वन्यजीव अभ्यारण्य में परिवर्तित करने हेतु एक प्रारंभिक अधिसूचना जारी किया है। तो एक जंगल को जो है ये वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित किए करने की योजना जो है यहाँ पे जारी किया गया है वहाँ के वन विभाग के द्वारा, जिसको संरक्षण देने के लिए गोल्डन लंगूर आवास को, ठीक है। आ, क्या नाम है इसका? ककोई जना बामुनी हिल वन्यजीव अभ्यारण्य, नाम ध्यान रखिएगा, असम में है।
और ये जो अभ्यारण्य है जिसकी हम बात कर रहे हैं, काकोई रिजर्व जो फॉरेस्ट है, इसको अभ्यारण्य में बदलने के लिए, ठीक है, अभ्यारण्य में परिवर्तित करने के लिए जो है ये अधिसूचना जो जारी किया गया है। तो काकोई जीना जो है रिजर्व फॉरेस्ट ये गोल्डन लंगूर के लिए प्रसिद्ध है। ग्रामीणों ने मांग की है कि वन जीव अभ्यारण्य के पारंपरिक विचारों को छोड़ कर छोड़ा जाए, ठीक है, ये इसका विरोध करें कि वन्यजीव अभ्यारण्य के पारंपरिक जो है विचारों को छोड़ दिया जाए और वन को एक सामुदायिक वन संसाधन में परिवर्तित कर दिया जाए, ठीक है, अभ्यारण्य की जगह सामुदायिक वन संसाधन में परिवर्तित कर दिया जाए ताकि जो स्थानीय संरक्षण के लिए भागीदारी के सामूहिक सह प्रतिबंधित प्रणाली सुनिश्चित किया जा सके, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। सबसे पहला तो है काकोई जना रिजर्व फॉरेस्ट कहाँ पे, असम में है, गोल्डन लंगूर से संबंधित है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे देखा जाए, यहाँ पे जो है काकोई जना बामुनी हिल वन्यजीव अभ्यारण्य में परिवर्तित करने के लिए जो वहाँ के वन विभाग के द्वारा ये प्रस्ताव लाया गया, जो प्रारंभिक अधिसूचना की गई, जिसका विरोध वहाँ के जो है असम के ग्रामीण के लोगों के द्वारा किया जा रहा है, ठीक है। अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर और हमारा अगला प्रश्न है कि आत्मनिर्भर भारत डिजाइन केंद्र के लिए संस्कृत मंत्रालय ने किस बैंक के साथ समझौता किया है? Punjab National Bank, Bank of Baroda, Axis Bank या फिर Bharatiya State Bank? Correct answer is जी, भारतीय स्टेट बैंक के साथ समझौता किया है संस्कृत मंत्रालय ने। किसके विकास के लिए? आत्मनिर्भर भारत डिजाइन केंद्र के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे भारतीय स्टेट बैंक ने संस्कृत मंत्रालय के इंदिरा गांधी कला केंद्र और राष्ट्रीय राष्ट्रीय संस्कृति कोष के साथ दिल्ली के लाल किले के एल ए बैरक में आत्मनिर्भर डिजाइन केंद्र, आत्मनिर्भर डिजाइन केंद्र एबीसीडी के विकास के लिए त्रिपक्षीय समझौता। त्रिपक्षीय कौन कौन? भारतीय स्टेट बैंक है, संस्कृत मंत्रालय है और राष्ट्रीय संस्कृति कोष ने जो है इसमें यहाँ पे क्या है, आत्मनिर्भर भारत सेंटर फॉर डिजाइन की दोस्तों बात किया जाए तो यह परियोजना का उद्देश्य क्या है कि उन ऐतिहासिक धरोहरों को प्रसिद्ध करना, उन ऐतिहासिक धरोहरों को बढ़ावा देना और उनका जश्न मनाना जिसमें भौगोलिक पहचान जो है, क्योंकि यह उस क्षेत्र की अनूठी विशेषताओं से प्रभावित एक विशिष्ट भौगोलिक पहचान का प्रतीक है। इस पहल के माध्यम से जीआई ऐतिहासिक धरोहरों में आर्थिक मूल्यवर्धन की कल्पना की गई है, ठीक है। यहाँ पे देखा जाए तो एबीसीडी परियोजना के जो है मंत्रालय, परियोजना को मंत्रालय ने राष्ट्रीय संस्कृति कोष फंड के माध्यम से संस्कृति मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त संगठन जो कि देखा जाए यहाँ पे इंदिरा गांधी है, ठीक है, इंदिरा गांधी कला केंद्र द्वारा क्रियान्वित किया जाएगा। यहाँ पे देखा जाए तो इस परियोजना के क्रियान्वयन के लिए जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने 10 करोड़ रुपए के योगदान के लिए सीएसआर यानी कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत परियोजना को प्रायोजित किया है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि आत्मनिर्भर भारत जो डिज़ाइन केंद्र के विकास के लिए संस्कृत मंत्रालय ने भारतीय स्टेट बैंक के साथ समझौता किया है। अगला हमारा प्रश्न है कि भारत की सबसे बड़ी निजी क्षेत्र की रेल कोच, ठीक है, निजी क्षेत्र की रेल कोच फैक्ट्री कहाँ स्थापित की गई है? कोडाकल, भोपाल, चेन्नई या फिर Kochi? Correct answer is A है, कोडाकल में किया गया है। तो भारत की सबसे बड़ी निजी क्षेत्र की रेल कोच फैक्ट्री जो है तेलंगाना के कोडाकल में स्थापित किया गया। कोडाकल कहाँ है दोस्तों? तेलंगाना में है। तेलंगाना के कोडाकल में जो है भारत की सबसे बड़ी निजी क्षेत्रों में से एक जो रेल कोच की फैक्ट्री स्थापित की गई है। यह रेल कोच देखा जाए तो लोकोमोटिव, इंटरसिटी ट्रेन से सेट, मेट्रो ट्रेन और मोनो रेल का निर्माण करेगा। इस, इसमें एक वर्ष में विभिन्न प्रकार के 500 कोच, 50 लोकोमोटिव बनाने की क्षमता है और 2000 से अधिक रोजगार के अवसर प्रदान करेगा, ठीक है। तो भारत के जो सबसे बड़ी निजी क्षेत्र की रेल कोच फैक्ट्री कहाँ स्थापित की जाएगी? तो तेलंगाना के कोडाकल में। अगला हमारा प्रश्न है कि केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने किस शहर से मालवाहक जहाज एमवी लाल बहादुर शास्त्री को हरी झंडी दिखाई है? रायपुर, पटना, लखनऊ या फिर Kolkata? Correct answer is Bihar के पटना से दिखाया गया है। तो यहाँ पे केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने पटना के गाय घाट अंतर्देशीय जल टर्मिनल से पहले मालवाहक पोत, जिसका नाम क्या है, एमपी लाल बहादुर शास्त्री को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। मालवाहक जहाज की दोस्तों बात करें तो ये जो है 200 मैट्रिक टन अनाज की पहली खेप बांग्लादेश के रास्ते पांडु गुवाहाटी में जो है पहुंचेगा। तो यहाँ पे देखा जाए तो बिहार से असम तक पहुंचेगी ये जहाज, कितना देखा जाए तो 200 मैट्रिक टन अनाज लेकर के और बांग्लादेश के रास्ते हुए ये गुजरी है। यह जहाज़ देखा जाए तो गंगा यहाँ पे देखा जाए गंगा नदी के राष्ट्रीय जलमार्ग एक से गुजरेगा और भारत बांग्लादेश प्रोटोकॉल मार्ग से बांग्लादेश के रास्ते जो है वो पांडु पहुंचेगा। तो देखिए राष्ट्रीय जलमार्ग एक की चर्चा की गई है यहाँ पे, मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए। आप मुझे बताइए राष्ट्रीय जलमार्ग जो है वो कितना लंबा है और कहाँ से लेकर के कहाँ तक जो है ये राष्ट्रीय जलमार्ग का विकास किया गया है। गंगा नदी के जो आसपास जो आर्थिक गतिविधियाँ दोस्तों हो रही हैं उन गतिविधियों पर ध्यान देने के साथ जल मार्ग विकास परियोजना जेएमवीपी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की परियोजना अर्थ गंगा का हिस्सा है, ठीक है। तो मुझे आप पहले तो राष्ट्रीय जलमार्ग एक के बारे में बताइए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि जो यहाँ पे जो मालवाहक जहाज़ एम बी लाल बहादुर शास्त्री को हरी झंडी दिखाया गया है केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल के द्वारा, कहाँ से? बिहार के पटना से। ये कहाँ तक जाएगी? तो असम के पांडु तक ये पहुँचेगी, ठीक है। अगला है हमारा कि सीपेक, ठीक है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर चीन के देख चीन के सिंजियांग क्षेत्र और किस देश के ग्वादर बंदरगाह को जोड़ने वाला एक आर्थिक गलियारा। देखिए हमने आपको स्टार्टिंग में बता दिया, अफगानिस्तान, रूस, तजाकिस्तान या फिर Pakistan. Correct answer is D है, पाकिस्तान में है जो ग्वादर पोर्ट। यहाँ पे आप देख रहे हैं पाकिस्तान का ये ग्वादर पोर्ट है और यहाँ का जो है शिनजियांग प्रांत है जो कि चाइना के पश्चिमी क्षेत्र में स्थित है और इनको ही ये जोड़ रहा है। देखिए तो ये पीओके से होके हुए ये जो है कॉरिडोर, एक आर्थिक कॉरिडोर है, गलियारा है जो कि यहाँ से होते हुए गुजर रहा है और ये पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट से, ठीक है, जोड़ रहा है। तो यहाँ पे देखा जाए चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर चीन के उत्तर पश्चिमी शिनजियांग क्षेत्र और पाकिस्तान के पश्चिमी प्रांत बलूचिस्तान में ग्वादर बंदरगाह को जोड़ने वाला एक आर्थिक गलियारा है। इसकी चर्चा हम इसलिए कर रहे हैं कि अभी हाल फिलहाल में पाकिस्तान ने जो है चीन के साथ 60 अरब अमेरिकी डॉलर के चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे के दूसरे चरण को शुरू करने के लिए एक नए समझौते पर हस्ताक्षर किया, ठीक है। तो जो दूसरे चरण की शुरुआत जो है सीपेक के दूसरे चरण की शुरुआत के लिए पाकिस्तान ने चीन के साथ साथ जो है 60 अरब अमेरिकी डॉलर का जो है समझौते पर हस्ताक्षर किया है। सीपेक का अगर पहला चरण देखा जाए तो वह ऊर्जा परियोजनाओं के साथ साथ सड़क और संरचना परियोजनाओं पर केंद्रित है। और ये देखा जाए तो एक महत्वाकांक्षी परियोजना है चीन की जिसका नाम है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, उसी का ये हिस्सा है सीपेक, जिसे आधिकारिक तौर पे देखा जाए तो चीन के द्वारा वर्ष 2013 में जो है इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है। तो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का हिस्सा है कौन सा, CPEC, China Pakistan economic corridor, ठीक है। तो इसी के दूसरे चरण की शुरुआत के लिए जो कि पाकिस्तान ने चीन के साथ समझौता किया है, जिस कारण से हम इसकी चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। अब हम आते हैं दोस्तों अपने फैक्ट्स ऑफ द डे में, जिसमें सबसे पहला फैक्ट्स है कि देश का दूसरा सबसे ऊंचा झंडा जो कि 104 फीट लंबा है, कहाँ पे फहराया गया? तो अरुणाचल प्रदेश में फहराया गया है। लोक निर्माण विभाग द्वारा ओलंपिक चैंपियनों के सम्मान में ओलंपिक विधि या ओलंपिक बुलेवार्ड का निर्माण किया जाएगा। कहाँ पे किया जाएगा? दिल्ली में किया जाएगा। एनसीईआरटी यानी कि National Council of Educational Research and Training, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के नए निदेशक के रूप में चुना गया है। किसे चुना गया है? दिनेश प्रसाद सकलानी को चुना गया है। एनसीईआरटी के ये नए निदेशक बनाए गए हैं दिनेश प्रसाद सकलानी। नीदरलैंड में भारत की नई राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? रीनत संधू को किया गया है। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा हाल ही में किस बैंक का जो है लाइसेंस रद्द कर दिया गया है? तो ये किया गया है महाराष्ट्र बेस्ड इंडिपेंडेंट यहाँ पे इंडिपेंडेंस कोऑपरेटिव बैंक के जो है लाइसेंस को रद्द कर दिया गया। मिस ट्रांस ब्यूटी क्वीन 2022 का ताज किसके नाम पे किया गया है? तो सायरा राय को, जो कि पाकिस्तान की है। यहाँ पे इनकी तस्वीर आप देख सकते हैं। तो पेरू के नवनियुक्त प्रधानमंत्री थे जिन्होंने अपने आप जो है पद से इस्तीफा दे दिया, उनका नाम क्या था? हेक्टर वेलर नाम था। भारतीय उद्योग परिसंघ द्वारा डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन अवार्ड डीएक्स 2021 प्रदान किया गया किस बैंक को? कर्नाटक बैंक को। और कर्नाटक बैंक का एक अभियान था, अभियान अभिनव प्रयास था केबल विकास, उसके कारण जो है भारतीय उद्योग संघ के द्वारा जो है digital transformation award Karnataka bank को दिया गया।
अगला है, शीतकालीन ओलंपिक के इतिहास में भाग लेने वाली सबसे उम्र दराज, ठीक है, 49 वर्ष इनकी उम्र थी। एथलीट का नाम क्या है? तो इनका नाम है क्लाउडिया पेचिस्टिन है, जो कि जर्मनी की थी और ये देखा जाए तो सबसे अधिक उम्र की जो है एथलीट बनी है शीतकालीन ओलंपिक खेलों की। वहीं हमारा अंतिम फैक्ट डे है कि अग, अलग से कृषि बजट पेश करने वाला देश का दूसरा राज्य कौन सा बन गया? राजस्थान बनेगा। पहला जो राज्य था जिसने अलग से कृषि बजट पेश किया था वो किया था तमिलनाडु ने 2021 में। उत्तर प्रदेश स्पेशल देखा जाए दोस्तों तो यूपी मेट्रो रेल कॉरपोरेशन द्वारा मेट्रो में mobile phone online ticket booking की सुविधा शुरू की जा रही है। कौन से मेट्रो में? तो कानपुर मेट्रो में की जा रही है। स्वर सामग्री लता मंगेशकर जी को उत्तर प्रदेश द्वारा सम्मानित किया गया था, तो किस सम्मान से सम्मानित किया गया था? तो अवध रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। किस वर्ष किया गया था? 1995 में किया था। स्टार प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। उत्तर प्रदेश सरकार से आजीवन कारावास की पूर्व सीमा, पूर्व रिहाई सीमा की नीति पर पुनर्विचार करने का निर्देश दिया गया सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा। ठीक है, तो यहाँ पे जो है कारावास की जो है पूर्व कारावास की समय की पूर्व रिहाई की नीति पर पुनर्विचार करने का जो निर्देश दिया गया उत्तर प्रदेश सरकार के को उच्च सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा। सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने उत्तर प्रदेश में ग्रीन एक्सप्रेस वे बनाने की घोषणा किया। कहाँ से? लखनऊ से लेकर के गाजियाबाद में। प्रदेश का दसवां रामसर स्थल घोषित किया, कौन सा? बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये उत्तर प्रदेश का दसवां जो है रामसर स्थल है और पूरे देश का देखा जाए तो 49, ठीक है, रामसर स्थल है ये, ठीक है। तो ये था दोस्तों हमारा current affairs और आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि भारतीय स्टेट बैंक का गठन किस वर्ष हुआ था और पहले इसे किस नाम से जाना जाता था? कमेंट बॉक्स में आंसर करिए, ठीक है। तो इस तरीके से था दोस्तों आज का हमारा current affairs. Current affairs की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। वहाँ से आप टेले जो है पीडीएफ को डाउनलोड करके रिवीजन करिए, ठीक है। बाकी सेशन अच्छा लगा दोस्तों तो लाइक करना नहीं भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग को शेयर करें और चैनल पे आए हैं पहली बार तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। और हाँ, मैं आपका कमेंट बॉक्स में अगर दोस्तों आंसर का रिप्लाई नहीं कर पाती हूँ आप लोग के, मैं देखती सबके आंसर हूँ, अच्छे से देखती हूँ, काफ़ी अच्छा लगता है आप लोग प्रॉपर आंसर करते हो। दोस्तों थोड़ा सा टाइम की शॉर्टेज रहती है जिसके कारण से मैं रिप्लाई नहीं कर पाती हूँ, लेकिन फिर भी जैसे ही वक्त मिलता है मैं आप लोग का रिप्लाई करती हूँ। लेकिन हाँ, ध्यान रखिएगा मैं हमेशा आंसर आप लोग के प्रॉपर देखती रहती हूँ, ठीक है। तो इसलिए आप लोग प्रॉपर आंसर करते रहिए, ठीक है। बाकी ऑल द बेस्ट दोस्तों, एंजॉय करिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye, have a good day, stay safe and stay happy.